नमस्कार, ग्राम पंचायत में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए है जो लोग ग्रामीण डाक सेवक में भर्ती होना चाहते थे, जिन लोगों को डाक सेवक भर्ती का इंतज़ार था, जिन लोगों ने अपनी पूरी तैयारी पहले से कर रखा है, या जो लोग पिछली भर्ती में सिलेक्ट नहीं हो पाए, हाथ मलते रह गए या एक दो <clears throat> स्टेप से पीछे रह गए, ऐसे लोगों के लिए फिर से डाक विभाग में, भारतीय डाक विभाग में बम्पर भर्ती आई है। चालीस हजार पदों पर बहुत बम्पर भर्ती आई है और इस भर्ती को आप सीरियसली लीजिए। हो सकता है कि ये भर्ती आपके लिए आखिरी भर्ती हो ग्रामीण डाक सेवक की, क्योंकि अभी तक सरकार ने इतनी जल्दी जल्दी भारतीय डाक में कभी वैकेंसी नहीं निकाला था और अब लगभग लगभग देश के सभी कोने से भारतीय डाक सेवकों की भर्ती की जाएगी और आपको इतना बढ़िया सुनहरा मौका मिला है और ये मौका हो सकता है जीवन में दोबारा ना मिले। इस नाते भर्ती की जितनी भी प्रक्रिया है, जितनी भी क्वालिफाइंग प्रक्रिया है, हर एक प्रक्रिया को पास करने के लिए, हर एक प्रक्रिया को क्वालिफाई करने के लिए आप अपने आप को, अपने डॉक्यूमेंट्स को प्रिपेयर करना शुरू कर दीजिए। साथ ही साथ आवेदन करना है आपको, किस वेबसाइट पर पूरी जानकारी मिलेगी, कहाँ से आपको पूरी जानकारी मिलेगी, वो सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। उससे पहले आपसे निवेदन है कि आप अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाली बटन दबा दीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको लगातार मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं इस भर्ती के बारे में एक एक पॉइंट गहन अध्ययन करने की प्रक्रिया। इसके लिए आपको गूगल ओपन करना है अपने मोबाइल में और उसमें सर्च करना है सरकारी वर्दी, जैसा कि स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, S A R K A R I W A R D है। सरकारी वर्दी जैसे ही सर्च करेंगे तो आपके सामने सबसे पहले सबसे ऊपर एक साइट आएगी, इसी के ऊपर आपको टच करना है। टच करने के बाद आपके सामने एक वेबसाइट खुलेगा। इसमें स्क्रीन को नीचे से ऊपर की तरफ सर्च करेंगे, नीचे से ऊपर की तरफ सरकाएंगे तो यहाँ पर देखेंगे Indian post GDS online form 2023, ये लिखा अंग्रेजी में, लेकिन इसको ऊपर जब टच करेंगे तो ये हिंदी में दिखाई देगा। मैं टच करके दिखा देता हूँ। मैंने टच करके दिखाया, यहाँ पर ध्यान से देखें, भारतीय पोस्ट जीडीएस भर्ती 2023 ऑनलाइन फॉर्म, और यह 27 जनवरी का अपडेट है, आज 28 है, एक दिन बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। भर्ती के बारे में संक्षिप्त जानकारी यहाँ पर हिंदी में लिखा हुआ है, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। <coughs> कुल कितने पद है मैं आपको बताऊंगा। भारतीय डाक विभाग है, ठीक है, और ग्रामीण डाक सेवक की भर्ती आई यहाँ पर, राज्यवार भर्ती, सब कुछ आपको मैं बताऊंगा, ध्यान से समझिएगा। फॉर्म भरना शुरू हो रहा तेईस जनवरी 2023 से।
और अंतिम तिथि फॉर्म भरने की सोलह फरवरी, फीस जमा करने की अंतिम तिथि सोलह फरवरी। फॉर्म में अगर मिस्टेक हो गया है तो उसको सुधार करने की जो अंतिम तिथि है सत्रह फरवरी से उन्नीस फरवरी, तीन दिन, सत्रह अठारह उन्नीस। और इसका जो मेरिट लिस्ट है वो आपको जल्द ही सूचित किया जाएगा। और फॉर्म भरने की जो फीस है ना, सौ रुपये है, पिछड़ी के लिए और सामान्य के लिए। अनुसूचित जाति के लिए, अनुसूचित जनजाति के लिए कोई फीस नहीं है। सभी महिला जाति के लिए एकदम से फ्री है, आप ऑनलाइन फीस जमा कर सकते हैं। अब सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह आती है कि आपको कम से कम उम्र अठारह साल और अधिकतम चालीस साल, और उम्र में छूट भी मिल सकता है, यहाँ पर स्पष्ट रूप से आप पढ़ सकते हैं। और छूट मिलने का क्या नियम है मैं भी वो आपको बताऊंगा, अभी थोड़ी देर में बताऊंगा, ध्यान से देखिएगा। सबसे मेन लाइन यहाँ पे लिखा हुआ है, कुल पद की संख्या चालीस हजार आठ सौ नवासी। बम्पर भर्ती, बम्पर भर्ती है। योग्यता क्या होनी चाहिए? गणित विषय के साथ, अंग्रेजी विषय के साथ टेंथ पास हो, सामान्य भाषा का ज्ञान होना चाहिए। कुल पद तो दे ही दिया है। अब मैं बताता हूँ राज्यवार, ध्यान से समझिएगा, एक राज्य में कितने पद हैं। उत्तर प्रदेश सात हज़ार नौ सौ सतासी, उत्तराखंड आठ हज़ार सॉरी आठ सौ नवासी, बिहार में चौदह सौ इकसठ, छत्तीसगढ़ में पंद्रह सौ तिरानवे, दिल्ली में छियालीस, राजस्थान में सोलह सौ चौरासी, हरियाणा में तीन सौ चौवन। इसके अलावा <clears throat> हिमाचल प्रदेश में छः सौ तीन, जम्मू कश्मीर में तीन सौ, झारखंड में पंद्रह सौ नब्बे, मध्य प्रदेश में अठारह सौ इकतालीस, केरला में चौबीस सौ बासठ, पंजाब में सात सौ छाछठ। इसके अलावा <clears throat> महाराष्ट्र में पच्चीस सौ आठ, उत्तरी पूर्वी में मतलब बंगाली में, मणिपुरी में, मिजोरम में पाँच सौ इक्यावन, ये छोटा छोटा राज्य है। अब देखिए उड़ीसा में तेरह सौ बयासी, कर्नाटक में तीन हज़ार छत्तीस, तमिलनाडु में इकतीस सौ सड़सठ, तेलंगाना में बारह सौ छाछठ, असम में चार सौ सात और गुजरात में दो हज़ार सत्रह, पश्चिम बंगाल में इक्कीस सौ सत्ताईस, आंध्र प्रदेश में चौबीस सौ अस्सी। इसी तरीके से पूरे भारत में है। और ये जो बीच में ओरिया, कन्नाडा, तमिल, तेलुगु दिया ना, ये आप जिस राज्य के लिए भरेंगे उस राज्य में वो वाली भाषा का ज्ञान होना जरूरी है आपके लिए। <clears throat> जैसे यूपी में भरते हैं तो हिंदी जानना जरूरी है, उत्तराखंड में हिंदी, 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 हिंदी। और उसके बाद अगर आप दूसरे राज्य में भरते हैं, जैसे कि केरला में भरते हैं तो आपको मलयालम आना चाहिए, महाराष्ट्र में भरते हैं तो कोंकणी या मराठी आना चाहिए। तो इस तरीके से ये सब दिया हुआ है। उम्र में छूट के लिए आपको बताते हैं, हम्म आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ से फीस जमा कर सकते हैं, नोटिफिकेशन उम्र में छूट वगैरह के लिए यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। और ये ऑफिशियल वेबसाइट अगर चाहे तो यहाँ भी विजिट कर सकते हैं। तो कुल मिला जुला करके भारतीय डाक सेवकों के लिए बहुत बड़ी खबर है। भारतीय डाक विभाग में नौकरी करने वाले लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर है, या जिनकी इच्छा है कि वे डाक सेवक बने, भारतीय पोस्टल विभाग में जाएं, उनके लिए बहुत बड़ी भर्ती है। प्रदेश और देश चाहे जहां आप जा कर के जॉब कर सकते हैं। संबंधित राज्य से संबंधित भाषा का ज्ञान होना जरूरी है। चलिए, बहुत अच्छा लगा इस वैकेंसी के बारे में आपको बताते हुए। मिलेंगे अगली वीडियो में। धन्यवाद।